Welcome प्यारे बच्चों to NEET IIT Adda channel. देखिए आप रेगुलरली हमारी वीडियोस देखते रहते हैं बट सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं। प्लीज सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल को, क्योंकि आज जैसा कि आपने थंबनेल में देखा है, मुश्किल कर दी आसान। मुश्किल क्या है? मुश्किल है बच्चों चैप्टर फोर में बच्चों को एक प्रॉब्लम आ रही है बहुत ज़्यादा, चैप्टर फोर क्लास ट्वेल्थ का, और इसमें आप समझ करके चलिए कि नीट में पक्का सवाल आता है। अब नीट 2022 17 जुलाई को होने वाला है, तो चैप्टर फोर क्लास ट्वेल्थ का जो है रिप्रोडक्टिव हेल्थ, इसमें बच्चों पेज नंबर 63 और 64, इस पर एक टॉपिक है infertility. ये आर्टिकल है 4.5। तो ये पूरा पैराग्राफ की फॉर्म में है। हमें ये नहीं पता होता कि इसमें कितनी एब्रीवेशन है, हम कभी काउंट ही नहीं करते हैं और फिर हम उसमें कंफ्यूज हो जाते हैं। उस कंफ्यूजन को आपके लिए आसान कर दिया है। बहुत ही छोटा सा, बहुत ही कहना चाहिए ना, एक छोटा सा पैकेज, छोटा पैकेट और बड़ा धमाल। तो यही आज की वीडियो में होने जा रहा है। आपके लिए मुश्किल आसान कर दी गई है, आपको एग्जैक्टली क्वेश्चन इसी फॉर्म में मिलेगा। अब जरा देख लेते हैं कि हमारा जो टॉपिक है वो क्या कह रहा है, राइट। देखिए बच्चों, number one, number two, number three, number four, number five, number six, number seven, number eight, ठीक है ना। और इन सबको आप साइंस में पढ़ रहे हैं, बायोलॉजी में, लेकिन है ये आर्ट। ये क्या बात हुई? बात ये हुई कि एनसीईआरटी ने इसको लिखा तो है आपके लिए art, assisted reproductive technologies, assisted reproductive technologies. तो टोटल नाइन एब्रीविएशन है, आठ आपके सामने है, एक मैंने आपको बता दी एनसीईआरटी में लिखी हुई है, बहुत आसान है। देखिए पॉइंट्स टोटल कितने हैं, पहला ही पॉइंट चार चीजों को कवर कर रहा है। इन विट्रो फर्टिलाइजेशन में क्या होगा, male female gamete fuse in lab, simulated condition का मतलब होता है सिमिलर कंडीशन जैसी कि नेचर में मिलती है, ठीक है। अब इसके बाद क्या होगा, it is followed by embryo transfer technology. Embryo transfer technology दो तरीके की है कि अगर एम्ब्रियो बच्चों आठ ब्लास्टोमेयर तक है, एट सेल स्टेज तक है, तो उसको भेजा जाएगा फेलोपियन ट्यूब में, और अगर वो उससे ज्यादा है, सिक्सटीन पे है, तो आप उसे भेजेंगे यूट्रस में, ठीक है। ये हो गई, देखिए कितनी आसानी से काम हो रहे हैं। सबसे ज्यादा जो इंपॉर्टेंट है बच्चों वो ये वाला है, मैं बच्चों को हमेशा कहता हूं गैमीट इंट्रा फेलोपियन ट्रांसफर। तो बच्चे सोचते हैं कि फेलोपियन ट्यूब में क्या फीमेल गैमीट भेज रहे हैं? No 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 no, सही से देख लीजिए, फीमेल गैमीट ही भेज रहे हैं, मेल गैमीट नहीं भेज रहे हैं। बच्चे सोचते हैं क्या मेल भेज रहे हैं या फीमेल भेज रहे हैं, इसमें कंफ्यूजन होता रहता है बच्चों को, ठीक है ना। तो आप ये देखिए गैमीट इंट्रा फेलोपियन ट्रांसफर में ovum from one female into fallopian tube of another female, यहां पर स्पर्मेटोजोआ फेलोपियन ट्यूब में नहीं भेजा जा रहा है। दिमाग में आ जाता है ना, कंफ्यूजन हो जाता है, तो उस कंफ्यूजन को खत्म कर दीजिए। इतना बड़ा बड़ा लिखा हुआ है ओवम फ्रॉम वन फीमेल, जो नहीं बना सकती उनकी फेलोपियन ट्यूब में भेजा जाएगा। तो यहां क्योंकि आपको पता है ना कि अगर स्पर्म भेजा जाएगा तो वो क्या हो जाएगा, इंट्रासाइटोप्लाज्मिक स्पर्म इंजेक्शन, उसका तो नाम ही है, तो इसलिए गिफ्ट में स्पर्म की बात नहीं होगी। फेलोपियन ट्यूब में जाएगा तो female gamete that is ovum, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है। फिर इंट्रासाइटोप्लाज्मिक स्पर्म इंजेक्शन में sperm is injected into the cytoplasm of an ovum with a needle, और वो निडल कैसी होगी? माइक्रो निडल होगी। यूट्यूब पे आपको इसका वीडियो भी मिलेगा। पहली बार जब दुनिया के सामने टेलीविजन पर ये आया कि स्पर्म में या सॉरी ओवम में स्पर्म कैसे भेजा जा रहा है, तो वो निडल के थ्रू भेजा गया था। And you can find that video for the first time IVF technology, ये आप यूट्यूब पर देख सकते हैं, एक फॉरेन वीडियो पड़ी हुई है, वो आप देखिएगा। फिर आता है बच्चों AI, artificial insemination, semen is artificially introduced into the vagina और इनटू द यूट्रस, तब उसे बोलते हैं आईयूआई, और ये ज्यादातर बच्चे भूल जाते हैं। तो बच्चों ये infertility का टॉपिक जो इतना बड़ा था, दो पेजेस में आ रहा था एक्चुअली, पेज 63 पर तो खाली 3-4 लाइन है, लेकिन पेज 64 तो भरा हुआ है, तो कंफ्यूजन होता है। But this table will help you to learn the concept very easily. मैं 2 मिनट के लिए स्क्रीन छोड़ रहा हूं बच्चों आपके लिए, आप इसका स्क्रीनशॉट लीजिए और आराम से इसको देखिएगा, बहुत अच्छे से करिएगा, राइट। और अब आपको मैं फिर से बोल दूं, like, care and share and all the very best for 17 July. Paper को फोड़ करके आना है। माय बेस्ट विशेज और मेरी पूरी दुआएं हैं कि आप लोग मेडिकल कॉलेज में अपना पहला कदम इसी साल रख दें। Thank you so much for watching, thanks a lot बच्चों।